लाल कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन को रखें ऑल पर, ताकि आपको खेती बाड़ी से जुड़ी जानकारियाँ सबसे पहले अपने मोबाइल पर देखने को मिले।
नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके और हमारे YouTube channel Viju Baba infotech पर। मैं विजय धाकड़ आप सभी का स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, 12 फरवरी को प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना मध्यप्रदेश में फसल बीमा के तहत वितरित हुआ, लेकिन दोस्तों इसके बाद समस्या ये बन गई कि किसानों के खाते में पैसा नहीं आया है और कुछ किसानों को इसका लाभ मिला है तो बहुत ही कम राशि फसल बीमा में मिल रही है। अब दोस्तों किसानों में ये आक्रोश यहाँ पर हो रहा है फसल बीमा कंपनी के थ्रू और गवर्नमेंट के खिलाफ कि फसल बीमा जितना हमने प्रीमियम जमा किया है उतना भी हमें नहीं मिला है, बल्कि और कम मिला है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक बात मैं आपको क्लियरली बता देता हूँ कि जहाँ तक लिस्ट नहीं आती है फसल बीमा की, किसान वाइज, हल्के वाइज और तहसील स्तर पर अगर लिस्ट जारी नहीं होती है तो वहाँ तक हम यह नहीं मान सकते कि फसल बीमा जारी हुआ है। लेकिन दोस्तों अभी जल्दबाजी में किसान बहुत कुछ निर्णय यहाँ पर ले रहे हैं, धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। वहीं दोस्तों पेपरबाजी भी अभी हो चुकी है। लेकिन दोस्तों ये सारी चीज़ें होना चाहिए, मैं आपको नहीं ये बोल रहा हूँ, लेकिन सच्चाई क्या है इससे भी आपको रूबरू थोड़ा सा होना पड़ेगा। आइए मैं बताता हूँ दोस्तों, अभी यहाँ पर प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का जो पैसा है वो मेरे खुद के खाते में ट्रांसफ़र हुआ है। जैसा कि मेरा अकाउंट है आईसीआईसीआई बैंक में। वहाँ पर दोस्तों जब मैंने इंक्वायरी की तो उनका जो है बैंक मैनेजर का कहना है कि ये प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का जो पैसा मिला है आपको, ये रबी सीजन का मिला है, यानी कि दोस्तों गेहूं का जो मैंने बीमा करवाया था उसकी राशि।
तो
यहाँ पर मैं कहने का मतलब ये, मेरे कहने का मतलब ये है कि आपको जो प्रधानमंत्री फसल बीमा की जो राशि मिलेगी वो खरीफ सीजन की अलग मिलेगी और रबी सीजन की अलग मिलेगी। तो अभी जो वर्तमान समय में यहाँ पर बीमा राशि अगर आपके खाते में जमा हो रही है तो मेरा जहाँ तक मानना होगा कि ये रबी सीजन की है। और दोस्तों रबी सीजन का जो बीमा है वो बहुत ही कम जो है हमें देखने को मिलता है। अब दोस्तों जहाँ तक लिस्ट जारी नहीं होती है तो हम नहीं मान सकते कि खरीफ सीजन का कोई बीमा यहाँ पर हमारे खाते में पहुँच रहा है, क्योंकि दोस्तों पंद्रह हज़ार रुपये समथिंग लागत जो है खरीफ सीजन में अगर हम माने सोयाबीन की निकलती है तो इससे कम अगर बीमा यहाँ पर डलता है तो ये बहुत ही एक यहाँ पर गंभीर विषय है। मुझे नहीं लगता कि इतना कम राशि जो है किसानों को मिलने वाली है। अब दोस्तों थोड़ा सा यहाँ पर पेशेंस हमें रखना पड़ेगा। मेरी बीमा कंपनी सलाहकार और बीमा कंपनी के जो अधिकारी हैं उनसे भी मेरी बात हुई है, उनका यही कहना है कि बीमा यहाँ से वितरित कर दिया गया है। अब बीमा क्रेडिट होते समय थोड़ा सा यहाँ पर समय आपको लग सकता है। पंद्रह फरवरी से लगा करके पच्चीस फरवरी का आश्वासन मुझे यहाँ पर दिया गया है। सो आपसे यहाँ पर एक रिक्वेस्ट है कि आप थोड़ी सी गलत भ्रांतियों से बचें। वहीं दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा फोकस आप फसल बीमा लिस्ट पर कीजिएगा, ना कि अकाउंट में पैसा आ रहा है उस पर, क्योंकि दोस्तों दोनों सीजन का जो बीमा है वो साथ में यहाँ पर क्रेडिट हुआ है, तो आप थोड़ा सा दोनों को कंपैरिजन जरूर कीजिएगा। वहीं दोस्तों अब बात करें हम फसल बीमा लिस्ट की। दोस्तों जैसा कि पंद्रह फरवरी को फसल बीमा लिस्ट जारी होनी थी, लेकिन किसी कारणवश नहीं हुई है, अभी तक मुझे प्राप्त नहीं हुई है। जैसे ही फसल बीमा की लिस्ट अगर मिलती है, सबसे पहले सोसाइटी में जो है जिला सहकारी जो बैंक है, कोऑपरेटिव बैंक, वहाँ पर जो है फसल बीमा की लिस्ट जारी होगी। तो आप सोसाइटी के ओनर से टच में ज़रूर रहिएगा ताकि आपको सही से जानकारी मिल सके। सो किसान भाइयों, ये कुछ जानकारी थी जो आप सभी किसान भाइयों के साथ साझा करना थी। काफ़ी कुछ वीडियोस फसल बीमा पर बन रहे हैं, मैं देख रहा हूँ, लेकिन दोस्तों जो सच्चाई है उससे रूबरू आपको होना पड़ेगा। सो चलिए मिलते हैं फिर हम अगले वीडियो में। जैसे ही फसल बीमा क्रेडिट होता है तो हम आपको ज़रूर बताएंगे किस आधार पर किस ज़िले में कितनी राशि डलने वाली है। सो चलिए मिलते हैं हम अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।